इस वीडियो में हम ये समझेंगे कि आपको jee main के एग्जामिनेशन में कितने Marks लाने पड़ेंगे जिससे आपको एक बढ़िया सा एनआईटी कॉलेज मिल जाए, ठीक है। और साथ में हम ये भी जानेंगे कि यदि आपको किसी भी यूनिवर्सिटी से या किसी भी कॉलेज से बीटेक करना है तो उसके लिए आपको jee main के एग्जामिनेशन में कितने Marks लेकर के आने पड़ेंगे। यानी सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि यदि आपको बढ़िया एनआईटी कॉलेज चाहिए तो उसके लिए jee main के एग्जामिनेशन में कितने Marks चाहिए, और यदि आपको किसी ना किसी यूनिवर्सिटी से या किसी ना किसी कॉलेज से सिर्फ आपका बीटेक हो जाए, आपके पास बीटेक का एक डिग्री मिल जाए, तो वो कितने Marks आपको लेकर के आने पड़ेंगे, सारी डिटेल आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। सो वीडियो को पूरी ध्यान से शुरू से लेकर के आप अंत तक देखिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि किसी भी यूनिवर्सिटी से आपको बीटेक करना है, अगर आप जनरल कैटेगरी से है, ठीक है, तो जनरल कैटेगरी में आपके लगभग 115 प्लस Marks अगर आपके आ जाते हैं तो आपको बीटेक में एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। उसके साथ में ओबीसी से है अगर अगर आप हैं तो ओबीसी में बात करें तो पंचानवे से लेकर के 100 नंबर के आसपास, ठीक है, इससे प्लस आते हैं तो आपको एक कोई भी कॉलेज में बीटेक के लिए आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। पहले बात हम ये करेंगे। फिर हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए वही लगभग पंचानवे से 100, इसे भी आप मानकर चलिए पंचानवे से 100 प्लस अगर आपका कर जाता है तो आपको किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में बीटेक तो आपका हो ही जाएगा। उसके बाद में बात करते हैं एससी कैटेगरी का, तो एससी कैटेगरी का 80 से 90 नंबर तक आप मानकर चलिए। और उसके बाद में एसटी कैटेगरी को लेकर बात करें तो एसटी कैटेगरी में 70 से लेकर के 80 नंबर के आसपास, और वो डिपेंड करता है उस साल के कंपटीशन लेवल एंड क्वेश्चन जिस तरीके से आते हैं क्वेश्चंस के, आ, किस तरीके से मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन या फिर ईजी है या फिर हार्ड शिफ्ट है, ठीक है, इन सभी चीज़ों पे डिपेंड करता है। लेकिन आप इसी रेंज को लेकर चलिए कि अगर आप किसी कैटेगरी से हैं तो अगर आपके इतने से अधिक Marks आते हैं तो आपका एडमिशन तो हो जाएगा। अब हम समझेंगे कि यदि आपको इंडिया के टॉप टेन एनआईटीज में एडमिशन चाहिए, ठीक है, अगर आपको इंडिया के टॉप टेन एनआईटीज में एडमिशन चाहिए तो आपको कितने Marks लेकर के आने पड़ेंगे जिससे कि आपको बेस्ट एनआईटी में एडमिशन हो सकता है। सो वीडियो के साथ पूरी बने रहिएगा, पूरी ध्यान से आप देखिएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहूँगा। यार यदि आपने अब तक अनसैट में इनरोल नहीं किया है तो जाकर के जल्दी से इनरोल करिए, अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, ठीक है। इंडिया के 40 सिटीज में आपके ऑफलाइन टेस्ट होने वाले हैं आईआईटी jee के लिए। जिस तरीके से आपके jee main के एग्जामिनेशन में टेस्ट होंगे ना, सेम टू सेम उसी पैटर्न पे आपके एग्जामिनेशन होंगे चार और पाँच जून को। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। जितने भी टेस्ट देंगे सभी को अनअकैडमी का एक टी शर्ट मिलने वाला है। टेस्ट के लिए प्राइस सिर्फ और सिर्फ 199 रखा गया है, जिसके अंदर भी यदि आप कोड V two one zero use करते हैं तो आपका टेन परसेंट का डिस्काउंट होकर के 179 में आपका हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके पास है।
साथ में टॉप टॉप फोर्टी रैंकर्स को आईफोन गिफ्ट किया जाएगा और उसके साथ में 90 परसेंट तक का स्कॉलरशिप मिलेगा, जिसके लिए डेढ़ सौ करोड़ रुपया अलग कर दिया गया है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी आपके पास है, यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। 90 मिनट का टेस्ट होने वाला है, तो जाकर के जल्दी से इनरोल करिए। डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे टॉप पे आपको लिंक मिलेगा, कोड आप यूज कर लीजिएगा वी टू वन जीरो, जिससे आपका टेन परसेंट का तो इंस्टेंट डिस्काउंट हो जाएगा। तो बहुत ही कम प्राइस है, जितना प्राइस में आप टी शर्ट खरीदेंगे उससे कम प्राइस में तो आपका पूरा टेस्ट ही हो जा रहा है, ठीक है। अब हम समझते हैं कि टॉप टेन एनआईटीज में एडमिशन के लिए आपको कितने Marks लेकर के आने चाहिए। दोस्तों आपको पता होगा कि JEE Main के एग्जामिनेशन को यदि आप क्रैक करते हैं तो आप एनआईटीज़ में एडमिशन ले पाते हैं, उसके अलावा ट्रिपल IT में एडमिशन ले पाते हैं, जीएफटीआई में ले पाते हैं और भी अदर यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले पाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप एडवांस क्रैक करते हैं तो आपका एडमिशन हो जाता है आईआईटी कॉलेज में, ठीक है। लेकिन दोस्तों आप इस बात को समझिए कि अगर आप एनआईटी से भी एडमिशन लेते हैं तो आपको मिलेगा बीटेक ही, और यदि आप आईआईटी से भी एडमिशन लेते हैं तो आपको मिलता है बीटेक ही, और सारे जितने भी एस्पायरेंट्स एडमिशन लेंगे वो सारे बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी ही कहलाएंगे। लेकिन एडवांस क्रैक करने के बाद जो आपको यूनिवर्सिटी मिलता है वो इंडिया के टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी होता है, जिस कारण से लोग एडवांस क्रैक करके आईआईटी का सपना देखते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आपको टॉप टेन एनआईटीज़ में एडमिशन चाहिए तो कम से कम आपको JEE Main के एग्जामिनेशन में इस साल के बारे में बात करें तो इस साल कम से कम आपको 190 प्लस लेकर के आने पड़ेंगे, ठीक है। 190 प्लस यदि आप लेकर के आते हैं, हालांकि अगर आप, ये मैं जनरल की बात कर रहा हूँ, अगर आप जनरल कैटेगरी से तो 190 प्लस, वहीं अगर आप ओबीसी हैं तो इससे आप 20 नंबर कम कर दीजिए। उसके बाद फिर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस सेम मान लीजिएगा। फिर आप एससी हैं तो कम से कम आपका 170 के आसपास आपका हो जाएगा एससी कैटेगरी से, और एसटी कैटेगरी से लगभग 150 से 155 के आसपास आपको बेस्ट एनआईटी कॉलेज मिल जाता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, ठीक है। बाकी जो कुछ भी क्वेरी हो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं आप उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।